दोस्तों आप लोगों को थंबनेल और टाइटल देखकर पता चल गया होगा आज के वीडियो किस टॉपिक पे होने वाला है। तो इस टॉपिक पे थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे अपना आईडी को ओपन कर लिया हूँ, इंस्टाग्राम आईडी को। अब यहाँ पे क्या होता है दोस्तों कि आपके जब फॉलोअर्स बढ़ने लग जाते हैं उसके बाद आपको बहुत सारे मैसेज आने लगते हैं, या फिर आप अगर अकाउंट को प्राइवेट भी कर रखे होते हैं तो कोई भी बंदा यहाँ पे सर्च करके उसे मैसेज कर देता है, यानी कि आपको मैसेज कर कर देता है, इनवाइट मैसेज भी आपको एक बार कर देता है। एंड आप कोई स्टोरी लगाते हो और किसी को मन कर जाता है कि भाई इसे यहाँ से मैं डायरेक्ट सेंड कर दूँ और स्टोरी रिप्लाई कर दूँ तो उसे मैसेज चला जाएगा। उसके बाद मुझे यहाँ पे मैसेज का ऑप्शन मिल जाएगा उससे बात करने का। आप प्राइवेट कर रखते हो अकाउंट को फिर भी, तो अगर आप चाहते हो कि मेरा स्टोरी रिप्लाई कोई नहीं कर पाए और कोई भी इनवाइट नहीं कर सके, क्योंकि इनवाइट एक बार हो जाता है ना, हाय हेलो जो भी बोलना होता है, फिर आप उसे एक्सेप्ट करते हो। एक्सेप्ट करने के बाद जैसे कि यहाँ पे देखो एक्सेप्ट जैसे मैंने यहाँ पे नहीं किया है, एक्सेप्ट करूँगा तो मेरी बात होने लगेगी, तो आपका यहाँ पे ये भी मैसेज नहीं आएगा। जैसे यहाँ पे देखो हेलो का एक मैसेज आ रखा है, मैंने यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं किया है। अगर मैं एक्सेप्ट कर लेता हूँ तो उसके बाद ही हमसे बातें करने लगेंगे। तो ये जो रिक्वेस्ट वाला ऑप्शन आता है ना, ये ऑप्शन भी नहीं आएगा अगर आप सेटिंग कर लोगे तो। तो सेटिंग को जानने के लिए इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल और हेल्पफुल होने वाला है, तो वीडियो को कहीं पे भी स्किप मत कीजिएगा।
वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपको यहाँ पे जो रेड वाला बटन दिख रहा है इसको आपको क्लिक कर लेना है। साथ ही दोस्तों आप यहाँ पे जो घंटी दिख रहा है इस पर ऑल कर लीजिएगा तो ये सब्सक्राइब हो जाएगा।
तो इस सेटिंग को करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे क्लिक कर देना है लोगो पे। लोगो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको थ्री लाइनिंग पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप थ्री लाइनिंग पे क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे सेटिंग देखने को मिल जाते हैं। तो आपको कहीं पे कुछ नहीं करना है, यहाँ पे मैसेज एंड स्टोरी रिप्लाई पे क्लिक कर देना है, या फिर डायरेक्ट आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो सर्च पे क्लिक करके। तो मैं यहाँ पे मैसेज एंड स्टोरी रिप्लाई पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप मैसेज एंड स्टोरी रिप्लाई पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है मैसेज कंट्रोल का। तो यहाँ पे मैं मैसेज एंड कंट्रोल पे इस तरह से क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप मैसेज एंड कंट्रोल पे क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको पोटेंशियल कनेक्शन का ऑप्शन मिल जाता है एंड यहाँ पे आपको others people and others Instagram का ऑप्शन मिल जाता है। तो आपको यहाँ पे दोनों सेटिंग मैं बताने वाला हूँ कि कैसे दोनों सेटिंग आपको करना है। जो आपके फॉलोअर्स हैं इंस्टाग्राम पे, जिसे आप फॉलो कर रखें या फिर आपको जो फॉलो कर रखें, अगर चाहते हो आपकी वो आपको मैसेज करें तो आपको your followers on Instagram पे इस तरह से क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करते हो यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को आपको मिल जाता है, message request, don't receive request. तो आपको अगर लगता है कि नहीं मुझे मैसेज कोई ना करे, कोई रिक्वेस्ट भी ना भेजे, तो यहाँ पे आपको don't receive request पे क्लिक कर देना है और अपडेट सेटिंग पे क्लिक कर देना है इस तरह से, तो यहाँ पे चेंज हो जाएगा। अगर आप चाहते हो कि कोई मैसेज कर सकता है हमें एक बार, कोई भी हमें इन्वाइट कर सकता है, हाय हेलो जो भी बोलना है उसे स्टार्टिंग में हम एक्सेप्ट कर लेंगे, तो आप यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन को कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि जो अननोन पर्सन होते हैं वो आपको मैसेज ना करें, वो आपको कोई भी मैसेज ना कर पाए, ना तो रिक्वेस्ट भेज पाए, ना ही वो स्टोरी रिप्लाई कर पाए, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले यहाँ पे मैसेज की बात कर लेते हैं।
तो अदर्स ऑन इंस्टाग्राम पे इस तरह से क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे भी आपको वही सेटिंग देखने को मिल जाएगा, तो आप अपने हिसाब से सेटिंग को चेंज कर सकते हैं। बाकी मैं चाहता हूँ कि डायरेक्ट मुझे कोई मैसेज कर सके तो मैसेज रिक्वेस्ट पे मैं इस तरह से क्लिक कर दूंगा तो यहाँ पे सेटिंग हो जाएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे मैंने सेटिंग कर रखा है, दोनों में सेटिंग मैंने रिक्वेस्ट का कर रखा है, बाकी आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। अब यहाँ पे आते हैं स्टोरी रिप्लाई की बात पे। तो स्टोरी रिप्लाई की बात पे आते हैं तो यहाँ पे आपको स्टोरी रिप्लाई का एक ऑप्शन दिख रहा होगा मैसेज कंट्रोल के नीचे, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप उस पर क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाता है, allow story reply from everyone and allow story reply only from people you follow, don't allow story reply. तो आपको यहाँ पे don't allow story reply पे क्लिक कर देना है। आपको कोई भी स्टोरी रिप्लाई नहीं कर पाएगा। आप अगर स्टोरी लगाते भी हो तो वहाँ से डायरेक्ट आपको सेंड नहीं करेगा, रिप्लाई नहीं कर पाएगा। या फिर कोई रील्स देख रहा हो, रील्स डायरेक्ट शेयर करता है तो वहाँ पे जो आईडी शो हो जाता है वहाँ पे भी आपका आईडी शो नहीं होगा, जिससे कि आपको कोई मैसेज नहीं कर पाएगा। तो आप दोस्तों इस तरह से इंस्टाग्राम की सेटिंग को कर सकते हो। बाकी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो बेझिझक पूछ सकते हैं। अगर आप चाहते हो चौबीसों घंटा ऑनलाइन रहे बट किसी को ऑफलाइन ना दिखे, सेटिंग करना व्हाट्सअप में, तो उस पर मैंने वीडियो बना रखा है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को देख सकते हो। बाकी वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे वीडियोज़ देखने के लिए। तो फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। वंदे मातरम, गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।